NEET two thousand five का क्वेश्चन है, इसमें बोला गया stone tied to end of a string of one metre long is wheeled in a horizontal circle with constant speed. एक व्हील यानी कि यहाँ से एक टेबल पे एक क्या बांध दिया, एक stone बांध रखा है जो कि कांस्टेंट स्पीड से घूम रहा है। इसने कहा twenty two revolution in forty four second, यानी कि ट्वेंटी टू रिवॉल्यूशन कंप्लीट कर रहा है कितने टाइम में, फोर्टी फोर सेकेंड्स में। तो एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट करने में कितना टाइम लगेगा इसको, यानी कि ट्वेंटी टू बाय में क्या आ जाएगा फोर्टी फोर, यानी कि वन बाय इस केस में ट्वेंटी टू रिवॉल्यूशन कंप्लीट कर रहे हैं फोर्टी फोर सेकेंड में, यानी कि एक रिवॉल्यूशन जो होगा वो कितना आ जाएगा forty four divide by twenty two, यानी कि दो सेकेंड में क्या करेगा एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट होगा। यानी कि फोर्टी फोर सेकेंड्स में ट्वेंटी टू रिवॉल्यूशन हो रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है दो सेकंड में क्या होगा एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट होगा। तो इसने ये पूछा है कि what is magnitude and direction of acceleration of the stone. तो इसके पास दो acceleration होंगे, एक टेंजेंशियल acceleration होगा और एक क्या होगा सेंट्रीपिटल acceleration। कांस्टेंट स्पीड से घूम रहा है तो टेंजेंशियल acceleration तो क्या होगा जीरो होगा। तो यहाँ पे जो डायरेक्शन आएगी वो क्या आएगी, टुवर्ड्स the centre आएगी, from the centre. Along the radius away from the centre तो ये नहीं हो सकता, along the radius towards the centre तो ए ऑप्शन हो सकता है। Direction along the tangent, direction along the radius to direction along the radius towards the centre, तो ये ऑप्शन भी हो सकता है, ये नहीं हो सकता। यानी कि ए और डी में से कुछ ऑप्शन हो सकता है जो रेडियस के अलोंग होएगी और टुवर्ड्स the centre होएगी। अब कितनी वैल्यू होएगी वो हमें बताना है। तो सेंट्रीपिटल acceleration का फॉर्मूला होता है आर ओमेगा स्क्वायर, तो आर की वैल्यू तो हमें पता है वन, ओमेगा जो होता है वो होता है two pi by T, omega की वैल्यू क्या होती है टू पाई बाय टी। तो यहाँ से एक रिवोल्यूशन जो लगा रहा है ये कितने टाइम में लगा रहा है, दो सेकंड में लगा रहा है। तो ओमेगा की जो वैल्यू आएगी वो क्या हो जाएगी टू पाई बाय में टू, कितनी आ जाएगी टू पाई बाय में टू आ जाएगी। तो यानी कि पाई ओमेगा की जो वैल्यू आएगी वो क्या आ जाएगी आपके पास पाई आ जाएगी। तो आर ओमेगा स्क्वायर यानी कि पाई स्क्वायर, तो यानी कि सेंट्रीपिटल acceleration जो होगा वो किसके बराबर हो जाएगा पाई स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। यानी कि इस केस में ए ऑप्शन क्या होगा इसका करेक्ट होगा। सेंट जो acceleration होगा वो ओनली सेंट्रीपिटल होगा क्योंकि कांस्टेंट स्पीड से, तो टेंजेंशियल acceleration जीरो हो जाएगा। तो वहां से सेंट्रीपिटल acceleration हो जाएगा पाई स्क्वायर के बराबर और along the radius towards the centre होगा। यहाँ पे सिंपल इसमें बाईस रिवोल्यूशन चौवालीस सेकंड में दे रहे थे तो हमारे पास एक रिवोल्यूशन का टाइम पीरियड आ गया, वहां से हमारे पास क्या आ गया ओमेगा आ गया पाई, और सेंट्रीपिटल acceleration का फॉर्मूला होता है आर ओमेगा स्क्वायर, तो हमने पुट करा हमारे पास क्या आ गई वैल्यू आ गई।